नमस्कार मित्रों, Trans World Radio India के इस विशेष बाइबल अध्ययन श्रृंखला Satya Vachan में आपका हार्दिक स्वागत है। मित्रों, हम इस कार्यक्रम में अनायास ही शामिल नहीं हैं। ये परमेश्वर की योजना के कारण है कि हम उसकी बातों को मिलकर अध्ययन करें। परमेश्वर ने मानव समाज को जिन बातों को प्रकट करना था उसे उसने पवित्र शास्त्र बाइबल के माध्यम से प्रकट कर दिया है। ये किसी समुदाय विशेष के लिए नहीं है, परंतु संपूर्ण मानव समाज के लिए आशीषपूर्ण जीवन जीने की एक मार्गदर्शिका है। परमेश्वर आरंभ में मनुष्य के साथ आमने-सामने बातें किया करता था, लेकिन हम मनुष्यों का सीधा संबंध पाप के कारण एक दिन परमेश्वर से टूट गया और वहाँ से मानव जीवन में समस्याएं उत्पन्न होना आरंभ हो गई। हमारे जीवन की समस्याओं की जड़ केवल और केवल पाप है। यदि हम इससे छुटकारा पा जाएं और परमेश्वर की धार्मिकता को प्राप्त कर लें तो हमारा संबंध परमेश्वर से पुनः स्थापित हो जाएगा, जो जीवन का अति आनंदमय अनुभव होगा। हम इन दिनों बाइबल की इब्रानियों नामक पुस्तक से हमारे जैसे साधारण लोगों के जीवन को देख रहे हैं कि कैसे विश्वास के कारण वे धर्मी ठहरे और परमेश्वर के सन्मुख ग्रहण योग्य बने। अर्थात आज हम कैसे भी क्यों ना हो, कितने भी पापी क्यों ना हो, परमेश्वर हमें भी ग्रहण कर सकता है। चलिए आज के अध्ययन के द्वारा जानें कि परमेश्वर हमको क्या प्रकट करना चाहता है।
प्रिय मित्रों, पिछले अध्ययन में हमने हाबिल के विश्वास, हनोक के विश्वास को देखा और हमने यह भी देखा कि हनोक जो परमेश्वर के साथ साथ चलता था वह उठा लिया गया, अर्थात लोप हो गया। हमने उनके विश्वास को देखा और यह भी देखा कि हनोक कलीसिया का प्रतीक है। आज हम अपने अध्ययन के क्रम में आगे बढ़ेंगे और हम देखेंगे विश्वास ही से हनोक उठा लिया गया। मित्रों, हमारे कार्यक्रम के अन्य भाषा के अनुवाद मैं जब सुनता हूँ तो समझ नहीं पाता, परंतु वह प्रसारण करता वास्तव में अति उत्तम कार्य करता है। उठाए जाने का अर्थ यही है। एक छोटी लड़की संडे स्कूल से घर लौटी तो उसकी माता ने पूछा कि संडे स्कूल में उसे क्या पढ़ाया गया। उस बालिका ने अपनी माता को हनोक की कहानी सुनाई।
ध्यान दीजिए, हनोक बहुत समय पहले रहता था। परमेश्वर प्रतिदिन दोपहर के समय उसके पास आकर कहता था, हनोक, क्या तू मेरे साथ टहलने चलेगा? हनोक कहता, जी हाँ प्रभु, मैं आपके साथ चलूंगा। इस प्रकार परमेश्वर रोज उसके पास आता और वे टहलने जाते। एक दिन परमेश्वर ने उससे कहा, हनोक, आज हम बहुत दूर टहलने जाएंगे, क्योंकि मैं तुझसे कुछ बातें करना चाहता हूं। वे चलते चलते बहुत दूर निकल गए। हनोक ने परमेश्वर से कहा, बहुत देर हो गई है, अब मुझे घर जाना होगा। परमेश्वर ने उससे कहा, हनोक, तू मेरे घर के निकट आ गया है, तेरा घर तो बहुत दूर है, अतः तू मेरे घर ही आ जा। इस कारण हनोक परमेश्वर के घर चला गया। मैं इससे अच्छी कहानी नहीं सुना सकता। कलीसिया के साथ भी एक दिन ऐसा ही होगा। कलीसिया अर्थात विश्वासियों की देह परमेश्वर के साथ चलते चलते एक दिन उसके घर चली जाएगी। पहला थिस्सलुनीकियों की पत्री चार अध्याय उसके सोलह से सत्रह पद में लिखा है, क्योंकि प्रभु आप ही स्वर्ग से उतरेगा, उस समय ललकार और प्रधान दूत का शब्द सुनाई देगा और परमेश्वर की तुरही फूंकी जाएगी और जो मसीह में मरे हैं वे पहले जी उठेंगे। तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएंगे कि हवा में प्रभु से मिले, और इस रीति से हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे। इब्रानियों के पत्र ग्यारह अध्याय उसके छह पद में लिखा है, और विश्वास बिना उसे प्रसन्न करना अनहोना है, क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वह है और अपने खोजने वालों को प्रतिफल देता है। ध्यान दीजिए, लिखा है, विश्वास बिना उसे प्रसन्न करना अनहोना है। हनोक ने परमेश्वर को प्रसन्न किया। अब सवाल है, कैसे? विश्वास के द्वारा। मित्रों, यदि जब तक आप परमेश्वर की रीति पर चलकर उसमें विश्वास न करें तो आप उसे प्रसन्न नहीं कर सकते। परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वह है और अपने खोजने वालों को प्रतिफल देता है। इब्रानियों की पत्री में प्रतिफल की बहुत चर्चा है, क्योंकि इसमें मसीही जीवन पर बल दिया गया है।
हमारे स्वर्गवासी जीवित प्रभु के प्रकाश में मसीही जीवन का प्रतिफल है, परंतु उद्धार प्रतिफल नहीं, निर्मोल वरदान है। मेरे मित्रों, आप प्रतिफल के लिए काम करते हैं, उद्धार के लिए नहीं। उद्धार विश्वास से होता है और विश्वासी का चाल चलन भी विश्वास के द्वारा ही है। हनोक विश्वास रखकर परमेश्वर के साथ चलता था। विश्वास आशा की हुई वस्तुओं का निश्चय और अनदेखी वस्तुओं का प्रमाण है। विश्वास ही से हम जान जाते हैं कि सारी सृष्टि की रचना परमेश्वर के वचन के द्वारा हुई है। विश्वास बिना परमेश्वर को प्रसन्न करना अनहोना है, क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना है कि वह है। विश्वास ही से हाबिल ने कैन से उत्तम बलिदान परमेश्वर को चढ़ाया। विश्वास ही से हनोक उठा लिया गया था कि मृत्यु को ना देखे। उसने विश्वास द्वारा परमेश्वर को प्रसन्न किया। विश्वास ही से नूह ने अनदेखी बातों की चेतावनी पाकर जहाज बनवाया और अपने परिवार की रक्षा की। तो आइए अब हम नूह के विश्वास को देखें। नूह का विश्वास। इब्रानियों के पत्री 11 अध्याय उसके सात पद में लिखा है, विश्वास ही से नूह ने उन बातों के विषय में जो उस समय दिखाई न पड़ती थी, चेतावनी पाकर भक्ति के साथ अपने घराने के बचाव के लिए जहाज बनाया और उसके द्वारा उसने संसार को दोषी ठहराया और उस धर्म का वारिस हुआ जो विश्वास से होता है। ध्यान दीजिए, हाबिल ने विश्वास का मार्ग दर्शाया था, हनोक ने विश्वास के आचरण का उदाहरण दिया और अब नूह विश्वास का गवाह है। विश्वास ही से नूह ने अपने घराने के बचाव के लिए जहाज बनाया। मित्रों, हम कहते हैं कि नूह ने 120 वर्ष प्रचार किया, परंतु एक का भी मन नहीं बदला। यह सच है कि उसने एक भी बाबुलवासी को मन फिराव के निमित्त उत्प्रेरित नहीं किया, परंतु निश्चय ही उसने अपने परिवार के हर एक सदस्य को परमेश्वर की शरण में लिया था। यह वास्तव में एक महान काम था। हम उत्पत्ति की पुस्तक में नूह का निकट निरीक्षण करते हैं। उत्पत्ति की पुस्तक छह अध्याय उसके पांच पद में लिखा है, यहोवा ने देखा कि मनुष्यों की बुराई पृथ्वी पर बढ़ गई है और उनके मन के विचार में जो कुछ उत्पन्न होता है वह निरंतर बुरा ही होता है। यह मनुष्य का बड़ा दुखद विवरण है। अदन की वाटिका से निकलने के बाद मनुष्य अति शीघ्र परमेश्वर से दूर हो गया, परंतु एक ईश्वर भक्त अब भी था। हम उत्पत्ति की पुस्तक छह अध्याय उसके नौ पद में पढ़ते हैं, नूह की वंशावली यह है। नूह धर्मी पुरुष और अपने समय के लोगों में खरा था और नूह परमेश्वर ही के साथ साथ चलता रहा। इसका अर्थ क्या यह है कि वह एक भला मनुष्य था और अपने ऋण चुकाता था तथा मनुष्य की सहायता करने में तत्पर था। वह इससे कहीं अधिक कुछ करता था। नूह परमेश्वर ही के साथ साथ चलता रहा। विश्वास ही से नूह ने उन बातों के विषय में जो उस समय दिखाई न पड़ती थी, चेतावनी पाकर भक्ति के साथ अपने घराने के बचाव के लिए जहाज बनाया। परमेश्वर ने उससे कहा कि वह जल प्रलय द्वारा पृथ्वी को नष्ट कर देगा, तो उसने परमेश्वर की बात पर विश्वास किया। कहा जाता है कि तब तक वर्षा नहीं हुई थी, परंतु अरारत पर्वत के निकट परात नदी से बहुत दूर नूह ने जहाज बनाना आरंभ कर दिया, क्योंकि उसे विश्वास था कि परमेश्वर ने कहा है तो जल प्रलय होगा। परमेश्वर ने उसे जहाज बनाने के निर्देश दिए। यह जहाज ऐसा बेढंगा नहीं था जैसा संडे स्कूल की पुस्तकों में दिखाया गया है। जब मैं छोटा था तब मैं सोचता था कि मैं उस जहाज में कभी नहीं बैठूंगा। वह तो बहुत कुछ आज के जहाज़ों के समान था और उसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई आज के जहाज़ों के समान ही थी। लिखा है कि उसकी लंबाई 450 फुट, चौड़ाई 75 फुट और ऊंचाई 45 फुट थी। परमेश्वर ने नूह से कहा था। उत्पत्ति की पुस्तक छह अध्याय उसके 16 पद में लिखा है। आइए पढ़ें।
जहाज में एक खिड़की बनाना और उसके एक हाथ ऊपर से इसकी छत बनाना और जहाज की एक ओर एक द्वार रखना और जहाज में पहला, दूसरा, तीसरा खंड बनाना। मित्रों, यहाँ पर ध्यान दीजिए, खिड़की छत तक बड़ी थी। 450 फुट के इस जहाज में तीन मंजिलें थीं। उस युग के कारीगर इस काम में दक्ष थे। नूह जो कर रहा था वह उस युग के लोगों की समझ में मूर्खता का काम था। मैं प्रायः अचंभा करता हूँ कि नूह के पुत्रों हाम, शेम और एपेत के घर लौट आने का कारण क्या रहा होगा, क्योंकि वे अपने अपने काम के लिए घर से बाहर चले गए थे। हाम शायद स्वयं ही एक दक्ष एवं निपुण वास्तुकार था। शायद वह किसी गोष्ठी में था और वहां उसने सुना कि एक मनुष्य जहाज बना रहा है। वे सोचने लगे कि यह काम वास्तव में मूर्खता का काम है। उसने उस व्यक्ति से जहाज बनाने वाले के बारे में पूछा तो पता चला कि उसका नाम नूह है। अतः उसने उनसे कहा कि वह उनसे सहमत है कि यह काम मूर्खता का है, परंतु यदि उसका पिता ऐसा कुछ कर रहा है तो निश्चय ही यह परमेश्वर की ओर से जल प्रलय की चेतावनी है, क्योंकि वह परमेश्वर का भय मानता है। अतः निश्चय जाने कि जल प्रलय होगा। मेरा पिता कभी भी झूठ नहीं बोलता है। मैं जाता हूं कि जहाज बनाने में उसकी सहायता करूं। क्यों? क्योंकि नूह परमेश्वर का गवाह था। मेरे मित्रों, मैं स्पष्ट कहता हूं कि आपके लिए अपने परिवार में गवाही देना अत्यंत महत्वपूर्ण काम है। उन्हें सुसमाचार सुनाना ही नहीं, परंतु उसका आचरण प्रकट करना, ताकि वे जानें कि आपके जीवन में वास्तविकता है। एक बार एक महिला किसी प्रचारक के पास जाकर कहने लगी कि उसे परमेश्वर ने सुसमाचार सुनाने के लिए बुलाया है। प्रचारक ने कहा कि यह तो बहुत ही अच्छी बात है, क्या आप विवाहित हैं? जी हाँ, उसने कहा। आपके पास कितने बच्चे हैं? उसने कहा, पांच। प्रचारक ने कहा, यह तो महान बात है कि परमेश्वर ने आपको सुसमाचार सुनाने के लिए बुलाया है और आपको एक कलीसिया भी दी है।
नूह ने अपने परिवार को प्रभु में जीता। उसके परिवार के अतिरिक्त किसी ने भी उसका विश्वास नहीं किया। उसके परिवार ने उसका विश्वास किया क्योंकि वे उसकी गवाही जानते थे। नूह ने जहाज बनाकर अपने परिवार को बचा लिया। यह कैसी अद्भुत बात है। मेरे मित्रों, हम पुराने नियम में विश्वास के नायकों के विषय चर्चा कर रहे हैं। हमने हाबिल का विश्वास देखा, हनोक का विश्वास देखा, नूह का विश्वास देखा। हाबिल विश्वास का मार्ग प्रकट करता है तो हनोक विश्वास का जीवन प्रकट करता है। नूह विश्वास का एक महान गवाह है। हनोक कलीसिया का प्रतिनिधि है कि वह उठा ली जाएगी और नूह एक लाख चौवालीस हजार इसराइलियों तथा अनेक अन्य जातियों का प्रतिनिधि है, जिन्हें परमेश्वर महाक्लेश के समय सुरक्षित रखेगा। अब हम अब्राहम के बारे में देखेंगे, उसे विश्वासी कहा गया है। आइए देखें अब्राहम और सारा का विश्वास। अब्राहम को विश्वास का पुतला कहा गया है। रोमियो के पत्र में अब्राहम विश्वास का अति महान उदाहरण है। वरन गलातिया प्रदेश के लिखे पत्र में भी पौलुस अब्राहम को विश्वास के विषय में सिर आंखों पर रखता है। प्रभु यीशु ने भी उसके विषय कहा था। यूहन्ना रचित सुसमाचार आठ अध्याय उसके छप्पन पद में लिखा है, तुम्हारा पिता अब्राहम मेरा दिन देखने की आशा से बहुत मगन था और उसने देखा और आनंद किया। अब्राहम में हम विश्वास की उपासना देखेंगे। इब्रानियों के पत्री ग्यारह अध्याय उसके आठ पद में लिखा है, विश्वास ही से अब्राहम जब बुलाया गया तो आज्ञा मानकर ऐसी जगह निकल गया जिसे मीरास में लेने वाला था, और यह न जानता था कि मैं किधर जाता हूं, तो भी निकल गया। मेरे मित्रों, इस पत्री में हमने देखा है कि परमेश्वर की उपासना आज्ञाकारिता उत्पन्न करती है। वह परमेश्वर की सेवा की ओर ले चलती है और परमेश्वर जो हमसे चाहता है उसे करने की प्रेरणा देती है। आवश्यक नहीं कि हम किसी को परमेश्वर की सेवा की प्रेरणा दें, यह उचित प्रेरणा नहीं है। यदि वे परमेश्वर की सच्ची उपासना करें और प्रभु यीशु की महिमा की झलक का एक अंश देख पाएं, तब आप उन पर भरोसा कर सकते हैं कि वे परमेश्वर की सेवा करेंगे और उसकी आज्ञा मानेंगे।
इस संपूर्ण भाग का सबसे अधिक महत्वपूर्ण शब्द है आज्ञा मानकर, और उपासना से आज्ञाकारिता उत्पन्न होती है। उत्पत्ति की पुस्तक बारह अध्याय में अब्राहम की कहानी आरंभ होती है। वह कसदियों के ऊर देश से निकलकर हारान गया। हारान में उसने बहुत समय गंवाया और अंत में कनान पहुंचा। उस देश में परमेश्वर ने उसे दर्शन दिया। हम उत्पत्ति की पुस्तक बारह अध्याय उसके सात पद में पढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा है, तब यहोवा ने अब्राम को दर्शन देकर कहा, यह देश मैं तेरे वंश को दूंगा। और उसने वहां यहोवा के लिए, जिसने उसे दर्शन दिया था, एक वेदी बनाई। इसराइल के भ्रमण में मैं हेरोदेस के निर्माण कार्यों को देखकर चकित रह गया था। उसने मंदिर निर्माण का कार्य भी आरंभ किया था। उसने सब जगह महल, गढ़ और नगर बनाए, परंतु वह परमेश्वर का उपासक नहीं था, जबकि अब्राहम ने वेदियां बनाई और परमेश्वर की उपासना की और परिणाम स्वरूप वह आज्ञाकारी ठहरा। उसने विश्वास के द्वारा परमेश्वर की उपासना की और विश्वास ही के कारण परमेश्वर की आज्ञा मानी। मेरे मित्रों, आज आपके जीवन में किस प्रकार का विश्वास है? क्या आप आज्ञाकारी वाला विश्वास रखते हैं या कैन की तरह अनाज्ञाकारी या परमेश्वर को अप्रसन्न करने वाला विश्वास रखते हैं? यह निर्णय आपको लेना है, क्योंकि आज जो अध्ययन हमने किया है, हमने इसमें देखा है कि विश्वास ही के द्वारा हम सब के लिए एक आशा है। अब्राहम के जीवन में हम देखते हैं कि वह आज्ञा मानकर घर से निकल पड़ा और इसी कारण परमेश्वर ने उसे आज्ञाकारी भी कहा। आज हम सबको अपने विश्वास को जांचने और परखने की आवश्यकता है कि क्या मैं वास्तविक मसीही जीवन या विश्वास का जीवन जी रहा हूं या नहीं।
पिछले प्रश्न का उत्तर है बी, हाबिल। हाबिल ने विश्वास के द्वारा उत्तम भेंट चढ़ाया, जो प्रभु यीशु की ओर इशारा करता है। आज का प्रश्न है, परमेश्वर को प्रसन्न करने का एक माध्यम है। ए, बलिदान चढ़ाना, बी, बपतिस्मा लेना, सी, उस पर विश्वास करना, डी, अन्य अन्य भाषा बोलना।
मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छः बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान की जाएगी। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
प्रिय मित्रों, आज के अध्ययन में आपने देखा कि हाबिल ने विश्वास के मार्ग को प्रदर्शित किया, हनोक ने विश्वास के कदम को चित्रित किया, नूह ने विश्वास की गवाही दिया और अब हम अब्राहम में विश्वास की आराधना को देख रहे हैं। इन लोगों ने कुछ नहीं देखा था, परंतु परमेश्वर पर उन्होंने विश्वास किया और जो उनसे आशा की गई थी उसे परमेश्वर पर विश्वास के द्वारा पूरा किया। नूह के समय तक वर्षा कभी नहीं हुई थी। ओस के पानी से जमीन सींची जाती थी। उस काल के लोग बारिश के बारे में कुछ भी नहीं जानते थे। ऐसे समय में परमेश्वर ने उससे एक बड़ा जहाज बनाने को कहा और आज्ञा दिया। आपसे यदि आज ऐसा कार्य करने के लिए यदि कहा जाए तो क्या आप करेंगे? हमें हमारा स्वाभाविक उत्तर मालूम है, नहीं, हम ऐसा कोई कार्य नहीं करते जो अनिश्चित हो, जिसके बारे में हम नहीं जानते। लेकिन नूह ने परमेश्वर के वचन पर विश्वास किया और जैसा उसको निर्देश दिया गया था वैसा ही उसने किया। वह लोगों के द्वारा ताना सुनता, अपमान को सहता, उन सब का सामना करता रहा, लेकिन परमेश्वर के द्वारा दी गई आज्ञा को पूरी करते हुए वो उस जहाज को बनाता रहा। लेकिन फिर भी वह उस कार्य को पूर्ण करने के बाद उसके विश्वास की कहानी को हम अधिकांश लोग जानते हैं कि उसने जल प्रलय से अपने परिवार को और संसार के एक-एक जोड़े प्राणियों को कैसे बचाया। आपका विश्वास लोगों के लिए आशीष का कारण हो सकता है। बाइबल में ये बातें इसलिए लिखी गई हैं ताकि हम विश्वास में उनसे भी अधिक दृढ़ हों और विश्वास की गवाही हम संसार को दें, ताकि सच्चे और जीवित परमेश्वर को हमारे जीवन के द्वारा लोग देखने पाए। नूह के समय के समान ही एक दिन आने वाला है जब इस संसार में महाक्लेश होगा। बाइबल इस बात की भविष्यवाणी करती है, लेकिन जो यीशु पर सच्चा विश्वास करते हैं, अर्थात जिन्होंने पापों से क्षमा को प्राप्त किया है और उसे अनुभव किया है, वे इस समय काल में बादलों पर उठा लिए जाएँगे, जिनका हनोक प्रतिनिधित्व करता है तथा नूह महाक्लेश काल के लोगों का प्रतिनिधित्व करता है।
उस समय में कुछ समय के लिए लोगों को क्लेश के बीच परमेश्वर की ओर फिरने का अवसर मिलेगा, परंतु ये अति संकट का समय होगा, महासंकट काल का समय होगा। इसलिए उचित होगा कि हम आज यीशु पर विश्वास करने के द्वारा उसकी धार्मिकता की झीलम पहन ले कि हम संकट काल से होकर ना गुजरें। दोस्तों, हमें चेतावनी इसलिए दी जाती है कि हम उसका अनुसरण करें। आज हमारे पास समय है, लेकिन जिस दिन वो दिन आ जाएगा उसके बाद शायद हमारे लिए महाक्लेश से होकर गुजरने का समय होगा। आइए प्रार्थना करें। हमारे जीवित सामर्थ्य अनुग्रहकारी दयालु स्वर्गीय पिता, प्रभु धन्यवाद देते हैं इन अद्भुत संदेशों के लिए जिसके द्वारा आपने आज हमारी आत्मा को झंझोड़ दिया। प्रभु, आप कैसे अद्भुत परमेश्वर हैं जो आत्मा से बातें करते हैं, और हमारी आत्मा को यदि आज आपने तैयार किया है तो हमारे दर्शकों के लिए प्रार्थना करते हैं प्रभु कि वे उस महाक्लेश के दिन से बचने के लिए अपने आप को आज तैयार करें, क्योंकि यदि वे आज एक विश्वास का कदम उठाते हैं, आज एक निर्णय लेते हैं, तो उस दिन जब महाक्लेश आरंभ होगा वे सब बचाए जाएँगे, हम सब बचाए जाएँगे और आपके साथ बादलों पर उठाए जाएँगे, ताकि महाक्लेश से हमें गुजरना ना पड़े। प्रभु, हमारे सभी दर्शकों के लिए विनती करते हैं जिन्होंने आज निर्णय लिया है कि वे आपके साथ अपना जीवन व्यतीत करेंगे, जिन्होंने प्रभु यीशु क्रिस्ट को अपना उद्धारकर्ता आज माना है, जिन्होंने यह निर्णय लिया है कि वे सच्चाई के मार्ग पर चलेंगे, उनकी सहायता करें। धन्यवाद देते प्रार्थना सुनने के लिए और उसका उत्तर देने के लिए प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से मांगते हैं, आमीन। मित्रों, एक बार फिर से आपको याद दिलाना चाहता हूँ, 18 सितंबर 2022 को हमारे बाइबल क्विज में आप शामिल हों। आशा है आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है और आप अध्ययन कर रहे हैं। यदि आप किसी अध्ययन से चूक गए हैं तो आप यूट्यूब में जा कर के आप उसे फिर से देख सकते हैं। अगले प्रसारण में आपसे फिर मुलाकात होगी, लेकिन प्लीज़ फिर से निवेदन करूँगा, एक मिस कॉल या फ़ोन कॉल आप निश्चित करें ताकि हमें पता चले कि आज आप हमारे साथ जुड़े हुए थे। प्रभु आपको बहुत आयत से आशीष दे। धन्यवाद।